आज के समय में अपने गानों पर रिकॉर्ड तोड़ व्यूज बटोरने वाली Sapna Chaudhary एक समय पर अपनी जिंदगी खत्म करने का फैसला कर चुकी थी। अपनी जिंदगी में लाखों संघर्ष झेलने वाली सपना ने कैसे बनाई लाखों की फैन फॉलोइंग, जानिए इस वीडियो में। Sapna Chaudhary का जन्म 25 सितंबर 1990 को हुआ था। सपना के पिता उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के छोटे से गांव के रहने वाले थे और सपना की मां हरियाणा से थी। उनके घर की आर्थिक स्थिति काफी कमजोर थी। सपना को बचपन से ही डांस और सिंगिंग का शौक था। उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई दिल्ली के आदर्श पब्लिक स्कूल से की और आदर्श के अलावा भी दो तीन स्कूल बदले। हालांकि जब वह ट्वेल्थ क्लास में पहुंची थी तब तक लोकल में स्टेज परफॉर्मर बन चुकी थी। सपना जब छोटी थी तभी उनके पिता को कोई बीमारी हो गई थी। उनके पापा का आठ साल की लंबी बीमारी के बाद देहांत हो गया और तब तक सपना के घर की आर्थिक हालत बहुत खराब हो चुकी थी और उनका घर भी गिरवी रखा जा चुका था। घर की खराब स्थिति के चलते सपना ने जिम्मेदारी संभाली और एक लोकल ऑर्केस्ट्रा में सिंगर के तौर पर शामिल हो गई। सपना ने जब स्टेज पर डांस किया तो उनके डांस पर लोगों का बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और वह धीरे धीरे फेमस होती गईं। इनका सैलिड बॉडी सॉन्ग बहुत बड़ा हिट साबित हुआ, जिससे सपना की रातों रात बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग हो गई। सपना के सॉन्ग्स इंटरनेट पर खूब देखे जाने लगे थे और उन्हें एल्बम सॉन्ग्स के ऑफर भी आने लगे थे। सपना कई म्यूजिक एल्बम में काम करने लगी और देखते देखते सपना की फैन की संख्या करोड़ों में हो गई। उन्हें भारत के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले रियलिटी शो बिग बॉस से भी इन्विटेशन आया और सपना को यहाँ भी काफी पॉपुलैरिटी मिली थी। मगर दोस्तों, सपना को यहाँ तक पहुंचने में बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है। एक समय वो भी था जब सपना ने हार मान ली थी। 24 सितंबर 2016 को सपना ने खुदकुशी करने की कोशिश की थी। ये खुदकुशी सपना ने तब की थी जब सोशल मीडिया पर लोगों ने हद से ज्यादा उन्हें ट्रोल किया था। सपना पर गंदे कमेंट किए जा रहे थे, तब उन्होंने मौत को गले में का मन बना लिया था। लेकिन समय रहते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें बचा लिया। सपना का काम आसान नहीं था। सपना बताती है कि कई बार स्टेज परफॉर्मेंस के दौरान लोग बेमतलब गालियां भी देने लगते थे और इस बात पर सपना की लड़ाई भी हो जाती थी। सपना को गलत बात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती है और वह खुलकर विरोध करती है। यही वजह है कि लोग उन्हें मुफ्त भी बोलते हैं। जो लोग सपना को गलत बताते हैं और उनके डांस को भद्दा बताते हैं, उनके लिए सपना का कहना है कि वह पूरे कपड़े और सूट पहनकर डांस करती हैं, इसमें क्या वल्गैरिटी है? और अगर फिर भी लगता है कि इसमें वल्गैरिटी है तो देखते क्यों हो? और वही दूसरी ओर बहुत से लोग सपना के डांस की तारीफ भी करते हैं। आपको बता दें कि सपना ने कभी किसी से डांस नहीं सीखा है, ये टैलेंट उनमें बचपन से ही मौजूद है। सपना के डांस मूव्स और उनके एक्सप्रेशन पर हर कोई फिदा हो जाता है। सपना अब तक अपने करियर में काफी तरक्की कर चुकी है। पचास करोड़ की संपत्ति की मालकिन होने के साथ साथ सपना लग्जरी और महंगी गाड़ियां भी रखती है।
उनके पास ऑडी Q7 fold और BMW 7 series जैसी गाड़ियों का कलेक्शन है। और अब सपना की पर्सनल लाइफ की बात करें तो दोस्तों 2020 में लोगों को अचानक पता चला कि सपना मां बन गई है। सपना ने हरियाणवी सिंगर वीर साहू से गुपचुप शादी कर ली। इनका रिलेशनशिप पांच साल तक चला और फिर दोनों ने शादी का फैसला किया। जनवरी 2019 में चंडीगढ़ में सपना ने कोर्ट में शादी कर ली और 4 अक्टूबर 2020 को सपना ने एक लड़के को जन्म दिया। सपना और वीर ने अपने लड़के का नाम पोरस रखा। सपना खुशहाल जीवन बिता रही है और आए दिन उनके गाने रिलीज होते रहते हैं, जिन पर रिकॉर्ड तोड़ व्यूज और लाइक्स आते हैं। तो दोस्तों, ये थी Sapna Chaudhary की अब तक की कहानी। आप इनके फैन कब से बने कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।